Hello and welcome to the studio members. UPL को आज हमने अपने प्राइवेट ग्रुप में मॉर्निंग में शेयर किया तो सभी लोगों से ट्रेड करवाया यूपीएल, और जो दूसरा स्टॉक था वो डिक्सॉन था। डिक्सॉन को हमें 4313.85 के नीचे शॉर्ट करना था, यही लेवल था सेम। और जब हमारी प्रॉफिट बुक करने की बारी आई तो कुछ इस वाली जगह पर अपने सारे के सारे प्रॉफिट्स डिक्सॉन के अंदर बुक करवा दिए थे। एंड यूपीएल के अंदर प्राइस के कल के देखिए कुछ सपोर्ट एरियाज बन रहे थे, इन सपोर्ट एरियाज को भी ड्रॉ करके हमने लाइव मार्केट में अपने ग्रुप में शेयर कर दिया था। इससे कि काफ़ी सारी हेल्प मिलती है जब आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर लेते हो तो उसके बाद में होता है ना कि ओवर एनालिसिस, सो वो ओवर एनालिसिस नहीं होनी चाहिए। हाँ, ऐसा भी नहीं है कि ट्रेड एग्जीक्यूट कर लेने के बाद में हम लोग एनालिसिस नहीं करते, की जाएगी, बट किस जगह पर एट अ सेम टाइम हमें प्रीवियस डे के कुछ लेवल्स देख रहे हैं या फिर लाइव मार्केट के अपने कुछ लेवल्स ड्रॉ हो गए तो वहाँ पर हमें देखना है। अब जैसे कि प्राइस हमारा गिर करके यहाँ पर आया ना, और इसने कल के सपोर्ट पॉइंट से आज यहाँ पर देखिए सपोर्ट ले लिया। जो प्राइस एक्शंस मॉर्निंग से चल रहे थे ये पूरी तरह से हमको ये लग रहा था कि बेरिश और मार्केट को अगर ऊपर की तरफ जाना तो कुछ सिम्टम्स यहाँ पर दिखाने होंगे, यानी कि अपने रेजिस्टेंस का या तो ब्रेकआउट करना होगा या फिर कुछ ना कुछ बुलिश मूव्स दिखाने होंगे। लेकिन एक सिंगल बुलिश मूव नहीं आया यूपीएल के अंदर गिर जाने के बाद में। हमें मालूम था कि प्राइस ने अगर अपना ये सपोर्ट एरिया ब्रेक किया तो एक अच्छा मूव मिलेगा। सो जैसे ही प्राइस अपने इस वाले स्विंग पर आया, क्यों? क्योंकि प्राइस ने अपना सपोर्ट ब्रेक किया था। इन सपोर्ट ब्रेक कर देने के बाद में जो नेक्स्ट स्विंग बना यहाँ पर एग्जिट। और अब चलते हैं अपने TELEGRAM CHANNEL पर, वहाँ पर देखेंगे कि कितने बजे हमने कौन सा लेवल शेयर किया था। सो, ये यूपीएल है एंड यूपीएल का ये वाला जो अपना यूपीएल का जो हमारा लेवल था 780.55 के नीचे हमें शॉर्ट करना था। सो, डिक्सॉन के अंदर भी हमें शॉर्ट सेलिंग करनी थी। और फिर ये सब लाइव मार्केट के चार्ट्स हैं। डिक्सॉन टारगेट कंप्लीट होने में कुछ ही चलता रहता था, थोड़े बहुत जो सपोर्ट्स होता है ना वो लाइव मार्केट में चलता रहता है अपना। सो, ये था। और बाकी जो जैसे देखिए यूपीएल ने भी ब्रेकआउट दिखा दिया था और ये सपोर्ट्स, जिन सपोर्ट्स की हम बात कर रहे थे कि प्राइस ने यहाँ पर अपने सपोर्ट्स बनाए थे और इन सपोर्ट्स के ब्रेकआउट के बाद में यूपीएल को हमने पूरे दिन होल्ड किया। एक बजकर सात मिनट पर हमने यहाँ से एग्जिट की एंड डिक्सॉन का भी ट्रेड पूरा जो एग्जीक्यूट किया था इसके अंदर भी हमने सेम टाइम पर एग्जिट की एक बजकर आठ मिनट पर। दो ट्रेड्स एग्जीक्यूट किए एंड दोनों के दोनों ही बेस्ट ट्रेड थे हमारे आज के। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने मेन टॉपिक की तरफ। किसी भी ऐसे स्टॉक को जिसको कि हमें एक दिन पहले सिलेक्ट करके रखना है, मतलब कि एक दिन पहले ही हमें मालूम हो कि कल हमें कौन सा स्टॉक ट्रेड करने हैं, कैसे लेवल्स हमारे निकलेंगे और कैसे हम लोग उसके ऊपर ट्रेड करेंगे। इसके कुछ फिक्स्ड प्राइस एक्शंस होते हैं, वॉल्यूम्स के भी इसमें कुछ पैटर्न्स बनते हैं, बट अभी इन सारी चीज़ों को ना देखते हुए सिर्फ जो मेन टॉपिक है अपना कि स्टॉक्स को सिलेक्ट कैसे करेंगे इसके ऊपर हम लोग देखेंगे भी। सिंपली सबसे पहले आप मनी कंट्रोल पर चले जाएंगे एंड मनी कंट्रोल को ओपन कर लेंगे। शायद हो सकता है सिस्टम जो हम आज आपको बता रहे हैं काफ़ी समय पहले भी हो सकता है कि हमने ये आपको बताया हो, हमें ठीक से याद नहीं है, बट, uh, कोई बात नहीं, अगर बताया है तो एक तरह से वो रिवीजन हो जाएगा और अगर पहले नहीं बताया तो फिर तो ये नया ही है। सो, uh, वेबसाइट पर चले जाएंगे एंड यहाँ से सीधा आप मार्केट्स पर क्लिक कर देना। मार्केट पर क्लिक कर देने के बाद में आपको डिलीवरी स्टेट्स पर जाना है। ये है डिलीवरी स्टेट्स, डिलीवरी स्टेट्स पर क्लिक कर दीजिए। सिंपली यहाँ से आपको सी एन एक्स निफ्टी पर क्लिक करना है। सी एन एक्स निफ्टी पर क्लिक कर देने के बाद में आप डिलीवरी वॉल्यूम पर सिर्फ एक क्लिक करना।
देखिए आप जितना चाहो इस वेबसाइट को या इस कॉलम को और भी ज़्यादा एक्सप्लोर कर सकते हो, लेकिन जो मेन चीज़ है वो हम समझा रहे हैं आपको। डिलीवरी वॉल्यूम के ऊपर एक बार क्लिक कर दीजिएगा। देखिए five days average delivery percentage इसका अलग यूज़ होता है, डिलीवरी परसेंटेज इसका अलग यूज़ होता है। सो इन तीनों का यूज़ है। एंड ये टोटल ट्रेडेड ट्रेडेड क्वांटिटीज़ होती हैं। एंड ये ट्रेडेड वॉल्यूम्स जो हैं ये अपनी रेगुलर वॉल्यूम्स जो आती हैं। डिलीवरी वॉल्यूम कई डिलीवरी वॉल्यूम अगर आपको नहीं पता तो हम बता दें आपको कि डिलीवरी वॉल्यूम वो होती हैं जिसको कि एक दिन से ज़्यादा के लिए होल्ड किया जाता है। और ये जो ट्रेडेड वॉल्यूम्स आपकी लिखी हुई हैं, ट्रेडेड वॉल्यूम्स मतलब एक ही दिन में सामान लिया गया है, एक ही दिन में शेयर्स उठाए गए हैं और उसी दिन शाम को बेच दिए गए हैं। देखिए इसके अंदर क्या है, टाटा स्टील के अंदर डेढ़ करोड़ क्वांटिटीज़ की लगभग डिलीवरी उठाई गई, मतलब डेढ़ करोड़ क्वांटिटीज़ होल्ड की गई हैं टाटा स्टील के अंदर। बाकी आईटीसी में क्या है, करीब 75 लैक्स क्वांटिटीज़ होल्ड की गई हैं। इसके बाद में आईसीआईसीआई बैंक 68 लाख क्वांटिटीज़ होल्ड की गई, मतलब इसको घर लेकर के गए हैं लोग, अपने डीमेट में सेव किया हुआ है। अब हमारे पास ऐसे कुछ टॉप के स्टॉक्स हैं जिसके अंदर ज़्यादा डिलीवरी उठी है। यहाँ पर आप एक बात ये मान करके चलिएगा कि डिलीवरी अगर इतनी ज़्यादा कोई उठा रहा है तो वो हमारी आपकी तरह कोई नॉर्मल ट्रेडर नहीं होगा, वो कोई रिटेल ट्रेडर नहीं है। ये बड़े इन्वेस्टर्स होते हैं, बैंक्स या फिर ब्रोकरेज हाउसेस जो होते हैं, हेज फंड्स होते हैं, ये सारा पैसा यहाँ पर लगता है, मतलब मोटा पैसा लगता है। अब आप खुद समझ सकते हो कि जितने भी स्टॉक्स सी एन एक्स निफ्टी की हम बात कर रहे हैं, मतलब निफ्टी फिफ्टी की ये कुछ बेस्ट स्टॉक्स हैं जिसको कि हम कल देखने वाले हैं। इसी में जिस पैटर्न की हम बात कर रहे थे प्राइस पैटर्न्स की, हो सकता है कुछ पैटर्न्स आपको ब्रेकआउट के ट्रेड्स दें और कुछ पैटर्न्स सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस के ट्रेड्स एग्जीक्यूट करने को दें। सपोर्ट या रेजिस्टेंस के ट्रेड्स को छोड़ करके मान लीजिए कोई एक ऐसा ट्रेड है जो कि आपको कह रहा है ब्रेकआउट के लिए ट्रेड करने को, सो ज़रूरी नहीं है वो स्टॉक जब आप देख रहे हो तो वो सेम डे में ब्रेकआउट हो ही जाए, मतलब टाटा स्टील ज़रूरी नहीं है कि कल के दिन ब्रेकआउट ही हो जाए, है ना। अब ये ब्रेकआउट के कॉन्सेप्ट पर नहीं जाते हैं, मेन चीज़ देख लेते हैं टाटा स्टील में आज किस तरह के प्राइस एक्शंस बने हुए हैं अपने, ये हमें कल ट्रेड करना है तो कुछ एक लेवल्स निकल करके आएंगे।
ये टाटा स्टील का चार्ट है। सो।
जैसे वॉल्यूम्स को अगर हम लोग देखें, सो यहाँ पर ओके वॉल्यूम्स को ऑफ कर देते हैं। एंड यहाँ पर देखिए कुछ पॉइंट्स हैं, जैसे कि ये हमारी बड़ी वाली कैंडल एंड इसके बाद में अगर हम लोग इस ग्रीन वाली कैंडल को ले लें, यहाँ पर देखिए क्या हुआ है, प्राइस हमारा इस ब्लैक वाली कैंडल की रेंज के अंदर ही ट्रेड कर रहा है। मतलब अगर प्राइस इस ब्लैक वाली कैंडल के बाहर निकला तो इसके अंदर अप मूव तय है, टाटा स्टील ऊपर ही चला जाएगा, ये वापस फिर नीचे पलट के आएगा नहीं चलता। अगर ये अपसाइड की तरफ इसको जाना है तो कितने रेजिस्टेंस इसके पास है, 106.50, 107.70, ये दो रेजिस्टेंस पॉइंट्स हैं। प्राइस इस बड़ी वाली ब्लैक कैंडल के अंदर ही ट्रेड कर रहा है, बट कैंडल के अंदर कुछ इंटरनल स्ट्रक्चर्स फॉर्म हुए, जैसे कि इस ग्रीन वाली कैंडल ने बना है। तो प्राइस जैसे हमारा ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ नवंबर के ऊपर जाएगा, यहाँ पर अगर सपोर्ट लेकर के प्राइस सस्टेन हो गया तो आप बाई साइड का ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे।
और अगर प्राइस 103.85 के नीचे गया तो आप आंख बंद करके यहाँ पर शॉर्ट सेलिंग कर दोगे, मतलब कंफर्मेशंस लोगे शॉर्ट सेलिंग करने के अपनी एंट्रीज के। उसके बाद में फुल कॉन्फिडेंस के साथ में आप टाटा स्टील को ट्रेड करोगे, क्योंकि हमें इतना मालूम है कि इसके अंदर मूवमेंट हो सकता है इतने बड़े हैं कि मे बी चांस है कि आपको मूवमेंट कैच ही ना कर पाओ, एंट्री ही ना ले पाओ, इतने बड़े मूव्स हो सकते हैं। तो कल के लिए टाटा स्टील को आप निकाल करके रखोगे अपने पास। एंड इसके बाद में आईटीसी है, आईसीआईसीआई बैंक। अब जैसे आईसीआईसीआई बैंक है, आईसीआईसीआई बैंक ने क्या किया, आज लाइफ टाइम हाई लगा दिया।
I C
अब हमारे पास इसके कुछ एक लेवल्स हैं। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर जब आप आओगे तो आपको फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर आते हैं। प्राइस ने 943.80 इस लेवल को ब्रेक किया अपसाइड की तरफ। अब अगर हमें इसे कल ट्रेड करना है तो हम लोअर टाइम फ्रेम पर अगर अपने लेवल्स फाइंड आउट करें तो कुछ ये वाले लेवल्स पर, और अगर इसके नीचे देखें, देखिए होता क्या है ना, अब ये जो लेवल्स हैं जस्ट स्टॉक को देख करके ही बना दे रहे हैं जल्दी जल्दी से, हो सकता है कि इन्हीं लेवल्स को बनाने में आपको टाइम लगे। इसी को बोलते हैं एक्सपीरियंस। जब हम किसी से बात करते हैं कि आपको एक्सपीरियंस थोड़ा सा थोड़ा सा एक्सपीरियंस गेन करना होगा, जो चीज़ हम समझा भी रहे हैं आपको ना, ऐसा नहीं है कि आपने मेरा एक वीडियो देखा, नेक्स्ट स्टेप में आप अपने सिस्टम पर गए और आपने फटाफट लेवल स्ट्रॉ करने शुरू कर दिए, ऐसा नहीं होगा। काफ़ी सारे स्टॉक्स के ऊपर आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, तब आप एक सही लेवल के पास में पहुंच सकते हो। अब देखिए मार्केट क्लोज है ना, तो हम लोग कह सकते हैं कि ये भी, ये वाला भी लेवल हमारा सही है, ये वाला भी लेवल सही है, लेकिन अब ये कल पता चलेगा ना कि कौन सा लेवल कितना सही है। लेकिन कल की मार्केट में हमें रेडी होना होगा। अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है आईसीआईसीआई बैंक के अंदर, मे भी हो सकता है कि प्राइस आपका इस वाले लेवल के ऊपर एक अच्छा मूव दिखा दे, और अगर इसे नीचे की तरफ गिरना है तो यहाँ से इसको रेजिस्टेंस, और इसके भी नीचे अगर ये आया तो 940 इसके नीचे फिर ये शॉर्ट। सिंपल लैंग्वेज में अगर आपको आईसीआईसीआई बैंक को बाई करना है तो इस वाले पॉइंट के ऊपर आप बाई करो, इस वाली जगह से भी प्राइस ट्रेड हो जाएगा, लेकिन इसको आप थोड़ा सा इग्नोर कीजिएगा। ट्रेड एग्जीक्यूट अगर शॉर्ट साइड की तरफ आपको करना है तो इस वाली रेंज के नीचे आप शॉर्ट करना। देखिए दो स्टॉक्स हमने आपको बता दिए, कल इन स्टॉक्स को देखिएगा आपको मूव समझ में आएगा कि कैसे स्टॉक्स के अंदर हम लोग अगर पहले से निकाल के रख लें तो कैसे मूव्स आते हैं, है ना। और स्टॉक निकालने का ये वाला जो हमने तरीका बताया, अभी जैसा हमने कहा, हो सकता है पहले हमने आपको ये समझाया हो, हमें ठीक से याद नहीं, अगर समझाया तो एक तरह का ये रिवीजन हो जाएगा, और अगर नहीं बताया तो फिर तो आपको एक नया ही मेथड पता चलेगा स्टॉक्स को सिलेक्ट करने का।
demat thanks.
एंड अगर आप एस्प्रेसो में अपना डीमेट अकाउंट ओपन करवाना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से अकाउंट अपना ओपन करवा सकते हो। काफ़ी सारी फैसिलिटीज़ आपको एस्प्रेसो देता है। एस्प्रेसो का अकाउंट ओपन करवा लेने के बाद में नेक्स्ट फुल मंथ आप ट्रेड एग्जीक्यूट कीजिएगा, एंड ट्रेड एग्जीक्यूशन के बाद में अपनी जो रिपोर्ट है वो हमें शेयर कर दीजिए। फुल मंथ ट्रेड एग्जीक्यूट कर देने के बाद में तो नेक्स्ट मंथ लास्ट सैटरडे को जो हमारी क्लास होगी उसका एक्सेस आपको मिल जाएगा, लिंक हम शेयर कर देंगे आप लोगों को। फुल मंथ आप एक्सप्रेसो से ट्रेड कीजिए, आपको नया एक्सपीरियंस मिलेगा। जो एक स्मूथनेस होती है, हम बार बार बोलते हैं, जो कि एक स्मूथनेस होती है, ब्रोकरेज भी जो आपकी होंगी वो यहाँ पर कम ही लगेंगी, और नेक्स्ट मंथ जो हमारी क्लास है उसका भी बेनिफिट आपको मिलेगा। फुल मंथ आप ट्रेड एग्जीक्यूट करके हमें अपनी रिपोर्ट शेयर कर दीजिएगा। Thanks and we will meet again.